मुझे बच्पन से ही मार्च का महीना पसंद था, क्योंकि मार्च महीने में स्कूल बंद हो जाते थे और आम का मौसम शुरू हो जाता था, और एजुकेशन और स्कूल जाने वगर जैसी बेकार की बाते नहीं होती थी, मगर इस बार एक मार्च के दिन मैं स्कूल गया, ईशा होम स्कूल में उन बच्चों से मिलने, जो बारवी खत्म करके यहां से जाने वाले हैं, ये बच्चे यहीं हमारे साथ बड़े हुए हैं, और मुझे कुछ घंटे तो उनके साथ बिताने ही थे, पिछले कुछ सालों में, उनकी शक्सियत ने जिस तरह से आकार लिया है, वो वाकई बहतरीन है, हमने इन बच्चों को इसकी परवा किये बिना बड़ा किया है, कि वो जीवन में क्या करेंगे, रोजी रोटी कैसे कमाएंगे, और उनका क्या होगा, क्योंकि जब मैं बड़ा हो रहा था, तो मुझे ऐसी कोई चिन्ता नहीं थी, कि मेरा क्या होगा, मैं क्या करूँगा, अपना जीवन कैसे सवारूँगा, मैं बस इतना ही जानता हूँ कि मार्च महीने में मैं पागल हो जाता था, तो उस दिन मैं बच्चों के साथ था, उन्होंने वाकई बहुत अच्छा विगास किया, और मैं बहुत खुश हूँ, जिन लोगों ने होम स्कूल को काम्याब बनाने के लिए मैनत की है, उनका काम वाकई असाधारण है, इशा होम स्कूल निश्चित रूप से इशा फाउंडेशन के चमकते सितारों में से एक है, यह अनोखी है और सुन्दर भी, यह सचमुच में अद्भुत है कि मेरे जैसा आदमी, जिससे हमेशा क्लासरूम से अलर्जी रही थी, वहाँ जाने पर मैं सोचता हूँ कि क्या मुझे फिर एक बार स्कूल जाने का दूसरा मौका मिल सकता है? तो इस बार, एक मार्च से मार्च का महिना इस तरह शुरू हुआ. मैं उनके साथ करीब दो घंटे ही बिता सका, क्योंकि देश भर से आई फिकी फ्लो की महिलाएं मेरा इंतजार कर रही थी. उनके साथ भी हमने करीब दो घंटे बिताए. इस महिने में अंतर राष्ट्री महिला दिवस भी आता है. ये महत्वपून है कि हम इस बात को समझें कि पुरुश और महिलाएं एक ही प्रजाती के प्राणी हैं. ये सोचना बेवकूफी है कि किसे किस से बहतर होना चाहिए. ये दोनों एक ही चीज के दो अंश हैं. कौन किस से श्रेष्ट है, किसे क्या-क्या मिलना चाहिए, इन चीजों की बहस पूरी तरह खत्म होनी चाहिए. ये बहुत जरूरी है कि जैविक पहलूँओं के अलावा दोनों में कोई भेदना हो. अगले दशक में हमें अंतर राष्ट्री मानव दिवस भी मनाना चाहिए, ताकि कौन पुरुष है और कौन स्त्री, किसे बहतर सुविधाय मिलनी चाहिए. ये चीजें एक समझदार इनसान के दिमाग से पूरी तरह निकल जाएं. इस चीज की बहुत जरूरत है. मुझे उम्मीद है कि हम दुनिया को इस दिशा में ले जा पाएंगे. बहले इस रास्ते में कई रुकावटे हैं, कई पूर्वा ग्रहों के रोडे हैं, मगर सही तरह की शिक्षा और अपने भौतक शरीर के प्रती सही तरह के नजरिये से इसे बदला जा सकता है. और उसी रात, मैं नीलगीरी पहाड़ों पर बसे शहर उटी के लिए निकल गया. इस बार हम दूसरी से चौथी मार्च के बीच इनर इंजिनेरिंग टीचर्स की सालाना बैठक के लिए वहां गये. इस बार उन सभी ने नीलगीरी पहाड जानत तैय किया. क्योंकि ये सद्गुरु श्री ब्रह्मा के लिए सौवा गुरु पूजा उट्सव भी था. इसके लिए वो सद्भुत इलाके और वहां के शांदार पहाड़ी लोगों के बीच होना चाहते थे. तो हमारे टीचर्ज वहां थे और दो और तीन मार्च को मैं उनके साथ था. इन टीचर्ज में से ज्यादा तर युवा लोग हैं. यहां तक कि हमारे साथ 15-20 साल से रहे टीचर्ज भी 40 की उम्र के आसपास ही हैं. इन ही युवा लोगों ने जमीनी इस्तर पर यह अंदोलन तयार किया है. वो जिस तरह से काम कर रहे हैं, उनकी उम्र को देखते हुए, उनकी लगन, समझदारी और जो बुद्धी मत्ता उन्होंने दिखाई है, वो वाकई असाधारंड है. काश मैं अपने टीचर्स के साथ थोड़ा और समय बिता पाता, क्योंकि मैं उनके अंदर और भी बहुत कुछ डाल सकता हूँ. दुर्भा किसे शेडियूल ऐसे हैं, उनका शेडियूल और मेरा शेडियूल, अब ये कॉम्पेटिशन हो गया है कि कौन अधिक बिजी है? हम इस हरे भरे जंगल में बैठे. पांच मार्च को हम कई बैठकों के लिए बैंगलोर में थे, खास तोर पर नधी अभ्यान यानि रैली फर रिवर्स की बोर्ड मीटिंग के लिए. बोर्ड के मौजूदा सदस्य, जिन में बहुत शांदार लोग हैं. उनके अलावा, हमने देश की एक बहुत महतुपून शक्सियत, श्री किरन कुमार को बोर्ड में शामिल किया, जो पिछले कुछ सालों से भारती अंतरिक शनुसंधान संगठन, यानि इसरों के बोख रहे हैं और हाल ही में रिटायर हुए हैं. वो बहुत गरिमा पूरवक नदी अभियान में शामिल हुए हैं. हम उनकी उपस्थिती का स्वागत करते हैं और मुझे विश्वास है कि वो इस आंदोलन में जबरदस्ट योगदान कर सकते हैं. नदी अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है, निकट बविश्य में भी केंद्र सरकार और नीती आयोग के सलाकार राज्यों में आकर बताएंगे कि इसे कैसे लागू किया जाए, ये बहुत साफ है कि ऐसा करना संभव है, नदियों को पुनर जीवित करने का ये रूपांतरन किसानों के जीवन को भी पुनर जीवन देगा, इसलिए हम खुद को तटवर्ती इलाकों तक ही सीमित नहीं रखेंगे, इसे आगे तक फैलाया जाएगा, इसमें कई ऐसे पहलू हैं जो भारती, क्रिशी और बदले में देश के ग्रामीन जीवन को रूपांतरित कर देंगे, मैं अगले 10 से 12 सालों म ये रूपांतरन होते देखना चाहता हूँ, अगर हम जरूरी प्रतिबधता दिखाएं और उद्योक स्थापित करें, तो ऐसा किया जा सकता है, ये पैसे का नहीं, पर इनसानी परवाह का सवाल है, जो इस संभावना को सफल बनाएगा, उसके बाद मुंबई, मुंबई मे बहुत काम किया जाना है, मुंबई में हम नदी अभियान के लिए एक विशाल ओन ग्राउंड प्रोजेक्ट, एक डेमो प्रोजेक्ट करने के लिए वनमंत्री और संबंधित अधिकारियों से मिलने वाले हैं, एक डीटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार कर ली गई है और आज वो मीटिंग होने वाली है, कल शाम International Advertisers Association के साथ एक कारिक्रम था, जिसमें सभी बड़े मीडिया लीडर्स मौझूद थे, उसमें ईशा फाउंडेशन को Green Crusader of the Year का अवार्ड दिया गया, इसके लिए मेहनत करने वाले सभी स्वयम सेवकों के लिए ये बड़ी ब इस संभावना को प्रिरित करने वाली शक्ति के रूप में उनसे जुड़े हैं, वो सभी इसका एक हिस्सा हैं, ये उन सभी के लिए एक स्विक्रिती, एक आभार है कि वो सब वास्तव में इस साल के Green Crusader हैं और आगे भी Green Crusader बने रहेंगे, ये संख्या साल दर साल बढ़ती जाएगी, मीडिया एजिंसियों ने इसे मान्यता दी, ये एक बड़ी बात है, हमने अभी एक महत्वपून चीज़ की है, कि हम अपने आर्काइब्स को उन सभी लोगों के लिए खोल रहे हैं, जो इस सामगरी को लेकर जिम्मेदारी के साथ इस्तिमाल करने के इच्छुक ह वो इसके साथ जो चाहे वो कर सकते हैं, इसलिए मैं सभी मीडिया हाउसों के सामने ये प्रस्ताव रखता हूँ, कि अगर वो चाहें, तो ये सामगरी ले सकते हैं, हमारे पास सैक्डो घंटों की वीडियो और आडियो सामगरी है, जो मानव जीवन को छू सकती है और अपने भीतर कर सकें, इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो किस धर्म, जाती, वर्ग, लिंग और नसल के हैं, हर इंसान को पता होना चाहिए कि कैसे वो अपनी खुशाली और रूपांतरन के लिए अपने भीतर कुछ कर सकता है, इसके लिए फाउंडेशन में 14 अलग अलग भा संपादित करने और सही फॉर्माट में डालने के लिए हमारे स्वयम सेवकों ने अब तक बहुत शांदार काम किया है, मगर मुझे नहीं लगता कि हम एक समय सीमा में इसे कर पाएंगे, इसलिए हम इसे free of cost उपलब्द करा रहे हैं, अगर लोग चाहें, तो अपने मंचों पर इसका इस्तिमाल पैसो के लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि एहम बात ये है कि हम इसे दुनिया तक पहुँचाना चाहते हैं, यही समय है ऐसा करने का, क्योंकि हम संचार युग में हैं, जहां लोगों तक अपनी बात पहुँचाने की हमारी क्षमता जबरदस्त हो गई है, मानवता के इतिहास में पहले कभी इनसान इतने व्यापक तौर पर एक दूसरे के साथ बाचीत नहीं कर पाए, सवाल बस ये है कि हम लोगों तक क्या पहुचा रहे हैं, हम कोई ऐसी चीज पहुचाने वाले हैं जो वास्तव में खुशाली लाएगी, या कोई ऐसी चीज ज जाता हूँ कि मानव जाती सही संदेश फैलाने का चुनाव करें, जो इस धर्ती पर रहने वाले इनसानों की खुशाली में एक बड़ा अंतर लाएं। तो मुंबई से मैं दिल्ली के लिए निकल रहा हूँ, वहां कई कारेक्रम और बैठके हैं, एक महत्वपून चीज ये है कि हम भारत में हावड ऐलमनाई से बात करने वाले हैं, तो कई दिल्चस बैठके होंगी, सबसे बढ़कर नदी अभियान वास्ताव में तेजी से अलिये, तेक्यू, नमस्करू